चलिए, वेरी वेरी गुड इवनिंग। एक बार वॉइस चेक कर लीजिए फटाफट, वॉइस क्लियर है या फिर कोई इश्यूज है बता दीजिए। मैं 2 मिनट वेट करके स्टार्ट कर देता हूँ। आज एक क्वेश्चंस कराएंगे जिसमें ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत रहते हैं और इनफैक्ट एग्जाम में आया हुआ भी क्वेश्चन है ये। क्लियर है? सभी ने कंप्लीट प्रैक्टिस करे हैं या नहीं करे हैं पहले के सारे? चलिए क्लियर है। अभी तक जितना कॉन्सेप्ट कराया है Redemption of debenture में, सभी को क्लियर है कि सर सोर्सेस कितने होते हैं? सर सोर्सेस हमारे पास जो अवेलेबल है वो कौन कौन से सोर्स है सर? सिक्योरिटी प्रीमियम मतलब डीआरआर बनाना होता है। कितने परसेंट बनाना होता है सर? 10% बनाना होता है। और हम 10 से ऊपर जितना मर्जी बना ले वो हमारी इच्छा है। सर साथ के साथ हमें डीआरआई भी बनाना होता है, वो कितना बनाना होता है सर? वो 15% बनाना होता है। किसका 15% सर? फेस वैल्यू का 15%, वो मिनिमम है 15। और डीआरआई को हमें बेचना भी होता है और डीआरआर को हमें जीआर में ट्रांसफर भी करना पड़ता है। ये सारी की सारी चीजें हम पहले अच्छे से हम सीख चुके हैं कि क्या करना है नहीं करना है। उसके बाद इसके जो Redemption करने के मेथड्स हैं, कौन सा है, आप लमसम कर लो, ड्रॉ ऑफ लॉट कर लो, conversion कर लो, और एक क्या है हमारा ओपन मार्केट, स्टॉक मार्केट नहीं ओपन मार्केट से, ठीक है ना, ओपन मार्केट से कर लो। ये कुछ हमारे क्या है मेथड्स हैं। इसको पेमेंट कैसे किए जाएंगे, नहीं करे जाएंगे, सोर्स कैसे होंगे, वो सारी चीजें हम देख चुके हैं। तो अभी बस आज हम conversion का एक टॉपिक कंप्लीट करेंगे। आपकी किताब में बताओ, मेरे पास तो 11वां क्वेश्चन है और मैं बुक में देख पा रहा हूँ, कोई और क्वेश्चन है बताना। 17, नई बुक में शायद ये 17 हो सकता है, सेम क्वेश्चन है ना। और आपका, आप बताना प्रोग्राम में कौन सा क्वेश्चन है? ये आपकी किताब में 17 क्वेश्चन होगा। तो ये इलस्ट्रेशन ना मेरे पास अभी अपडेट नहीं हुए तो ये पुराने इलस्ट्रेशन है, तो 70वां इलस्ट्रेशन होगा 17। आप देख सकते हो अपनी किताब में, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, आप इजीली देख सकते हो।
करें start sir? Sir study plan की वीडियो कब तक आ जाएगी? आज ही कर देंगे, ठीक है। Good evening sir, study plan बता दो, ठीक है। काफी बच्चों को दिक्कत हो रही है कि how to manage. बच्चे कहते हैं कि सर corporate accout और कंपनी लॉ, एक HRM है, HRM को भी CS लेना है, तो corporate accout और कंपनी लॉ को ना साथ के साथ मैनेज किया जा सकता है, क्योंकि है क्या, corporate accout प्रैक्टिकल और उसी का थ्योरी पार्ट आ जाता है हमारा कंपनी अकाउंट के अंदर। लगभग लगभग मैं कहूंगा आपका लगभग 80% या 70% पार्ट जो हम प्रैक्टिकल सीख रहे हैं, कंपनी लॉ में सेम थ्योरी सीखते हैं, 70% इनफैक्ट पार्ट हम, ठीक है ना। तो वो चीजें आपको पता होना चाहिए, हम लास्ट में बात करेंगे आज। पहले एक बार ये क्वेश्चन, मैं चाहता हूं ये क्वेश्चन ना पूरा पहले समझाऊं, फिर नेक्स्ट पेज पे जाएंगे और फिर हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको जूम कर दिया ताकि मैं इसको समझा दूं पूरे को। चलिए सर क्वेश्चन पढ़ते हैं। conversion का टॉपिक है, जैसे हेडिंग डला हुआ ही है। कहता है a company give notice of its intention to redeem its outstanding 4 lakh 6% debenture. यानी भाई कंपनी क्या कहता है, ध्यान से सुनना। कंपनी कहता है कि भैया मेरे पास टोटल 6% वाले debenture हैं और इन सभी को 4 लाख हैं। 6% वाले जो हैं वो कितने रुपए कीमत के हैं, 4 लाख। इन सबको हमने नोटिस भेजा। देखो एक होता है debenture को रिडीम करने के तरीके होते हैं, जैसे कि मैंने तो बोला कि भैया तुम्हारे 5 साल बाद हम पैसे लौटाएंगे, लेकिन 5 साल से पहले कंपनी के पास ये राइट होता है कि आपको ऑप्शन दे के भाई तेरे को अगर पैसे जल्दी चाहिए तो ले जा, समझे बात आप। लेकिन मैं 5 साल के बाद ऐसा नहीं कह सकता कि तेरे को मैं 5 साल के बाद छठे साल में दूंगा, वो तो देना पड़ेगा। तो मैंने 4 लाख को नोटिस भेजने का मतलब मैंने सूचना दिया कि भैया हमारा जो स्टॉक है 102% पे है, यानी आपका जो debenture है वो करंटली जो है ये हमने 4 लाख का था, तो हम इसको वापसी खरीदेंगे 102%। 102% का मतलब हो गया कि हम आपको 102 रुपए रिटर्न करेंगे। 102 रुपए रिटर्न करने का मतलब हो गया कि सर नंबर ऑफ जो debenture रहे होंगे 100 रुपए का एक है तो that is 4000 debenture रहे होंगे और इनटू में 100 करके आपके 4 लाख फेस वैल्यू बना, और जिसको मैं प्रॉमिस करने जा रहा हूं कि हम आपके जो है 102 रुपए के हिसाब से वापसी करेंगे, यानी मैं रिटर्न करने की बात करूं सर पैसा, तो 4000 debenture इनटू में 102 रुपए में प्रॉमिस कर रहा हूं कि मैं आपके वापसी कर दूंगा, यानी 4,08,000 रुपए मैं आपको वापसी करने को तैयार हूं।
लेकिन एंड ऑफर टू होल्डर, बोला गया कि भैया तुम कैसे पैसा लेना पसंद करोगे बताओ, हम आपको कुछ ऑप्शन देते हैं टू अप्लाई रिडीम, हम आपको ऑप्शन दे रहे हैं। ऑप्शन नंबर ए बोला गया भैया तुम्हें सबसे पहला देखो तुम्हारे पास 4 लाख के debenture हैं, अब तुम्हें ऐसा नहीं बोल रहे कि तुम पैसे लो रफा दफा हो जाओ, हम तुम्हें बहुत सारे ऑप्शन देंगे, अगर आपको लगता है वो ऑप्शन चूज करना है तो आप कन्वर्ट करा लीजिएगा, अगर आपको लगता है ये ऑप्शन में नहीं जाना है तो आप जैसे जो ऑप्शन सूटेबल है वो करिएगा। पहला ऑप्शन मैंने दिया कि redeem A option 5% cumulative, CUM मतलब होता है क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर। क्यूमुलेटिव और नॉन क्यूमुलेटिव का मतलब क्या होता है, जैसे मान लो कि 2010 में कंपनी को लॉस हुआ, ठीक है, और 2011 में कंपनी को फिर से लॉस हुआ, और 2012 में कंपनी को क्या हुआ सर, प्रॉफिट हुआ। तो जब लॉस होता है ना तो हम प्रेफरेंस शेयर होल्डर को डिविडेंड नहीं देते, डिविडेंड प्रेफरेंस शेयर होल्डर को हम नहीं देते क्योंकि कंपनी तो लॉस में है। तो यहां भी डिविडेंड नहीं मिला, यहां भी डिविडेंड नहीं मिला, इस साल प्रॉफिट हुआ तो यहां पे हम उसको डिविडेंड दे देंगे। अब यहां दो सिचुएशन है, अब पुराने जो डिविडेंड नहीं मिले, एक तो ये बोल सकते हो कि सर एक काम करो, देखो करंट ईयर का तो दे ही रहे हो, पुराने जो नहीं मिले वो भी मुझे जोड़ के दो। तो अगर मैंने कुछ बोला है कि मैं पुराने भी आपको जोड़ के दूंगा तो उस प्रेफरेंस शेयर का नाम होता है क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर। यानी मैं आपको पुराने वाले लॉसेस के टाइम पे हमने आपको नहीं दिया था, लेकिन अब प्रॉफिट आया है तो पुराना भी जोड़ के दे देंगे। तो ऐसे प्रेफरेंस शेयर को बोला जाता है क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर। ये जनरली अच्छा है। और कई ऐसे होते हैं नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर। ऐसे सिचुएशन में क्या होगा कि भैया जो पुराने में लॉस था हम उसका तो कुछ कर नहीं सकते, वो तो भूल जाओ, अब प्रॉफिट है सिर्फ अभी का मिलेगा। तो ऐसे प्रेफरेंस शेयर को हम क्या बोलते हैं, Non cumulative preference share. तो as a preference share holder अगर आप देखते हो तो क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर बेहतर है आपके लिए, लेकिन एज अ कंपनी सोचे तो कौन सा प्रेफरेंस शेयर बेहतर है, नॉन क्यूमुलेटिव। अब दोनों चीजें मैंने बता दिया। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया गया कि भैया हम तुम्हें क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर दे रहे हैं, 20 रुपए का एक है, लेकिन हम आपको देंगे कितने का, 22.5 का। यानी पहला ऑप्शन दिया गया कि हम आपको प्रेफरेंस शेयर कैपिटल 20 वाला हम देंगे आपको 22.5 का, यानी 2.5 रुपए का प्रीमियम पे आपको प्रेफरेंस शेयर देने वाले हैं, या तो आप ये ले लीजिए। दूसरा ऑप्शन दिया गया बी ऑप्शन। बी ऑप्शन बोला गया, क्या बोला गया बी ऑप्शन के केस में कि भैया आप एक काम करो ना, 6% debenture ले लो 96% पे, यानी पहले भी 6% का debenture था, अब भी 6% होगा, लेकिन तुम 100 के बदले हमें सिर्फ कितना देना, 96। मतलब क्लियर है कि हम आपको debenture इशू तो कर रहे हैं, लेकिन किस पे करेंगे, डिस्काउंट पे। अभी हम आपको ऑप्शन दे रहे हैं, आप क्या क्या लोगे बाद में पता चलेगा।
सी ऑप्शन कहते हैं you have right holding redeem in cash. C बोलता है भैया ये दोनों आपको प्रपोजल नहीं सूट कर रहा तो आप अपना कैश लेके जा सकते हो। अब ऐसा नहीं है कि कंपलसरी है Redemption करना, मैं तो नोटिस बीच बीच में देता रहूंगा, जैसे मेरे पास पैसा आ जाएगा। मान लो मैंने तुमसे उधार लिए 1 लाख रुपए, अब 1 लाख रुपए जब मैंने तुमसे उधार लिए तो अब ऐसा होता है कि भैया मेरे पास 20 दिन बाद पैसा आ गया तो मैं बोल दूंगा भाई पैसा ले जाओ अपना, ब्याज फिर मैं 20 दिन का ही दूंगा, तो आपको जरूरत होगी तो ले लोगे आप, नहीं होगी तो मैं बोलूंगा 6 महीने बाद ही दूंगा भाई, फिर जितने का हमारा टर्म्स सेट हुए हैं। तो चलो आगे देखते हैं। होल्डर्स ऑफ, अब क्या कहता है होल्डर ऑफ, होल्डर का मतलब जो 1,71,000 stock accept the proposal A, कहता है भैया अब ऐसा हुआ कि सभी के अपने अलग अलग विचार थे। जो हमारा होल्डर था इसमें बोलता है 1,71,000 वालों ने बोला भैया हमें तो दे दो आप, क्या हमें दे दो, हमें सीधा प्रेफरेंस शेयर, हम तो इसमें खुश खुश हैं। सभी ने नहीं बोला, सिर्फ कितने 1,71,000। हमारे पास टोटल debenture कितने हैं सर, 4 लाख के। 4 लाख में से 1,71,000 के होल्डर ने बोला कि हमें भैया प्रेफरेंस शेयर दे दो और हम छुट्टी कर लेंगे, हमें नहीं चाहिए। दूसरा बोलता है इसके बाद कहता है accept proposal A, holder 1,44,000 proposal B, और जो होल्डर 1,44,000 है वो कहता है भैया हमें भी ज्यादा कुछ नहीं चाहिए, हमारे इतने के debenture तुम्हारे पास है, हमें debenture दे दो। अब कहता है होल्डर सी, कहता है stock accept the proposal the remaining holder. अब रिमेनिंग कौन से बचे भैया, कुछ ने ये ले लिया, कुछ ने ये ले लिया, रिमेनिंग कौन से बचे हमारे पास, सी होल्डर एक्सेप्ट कैश। बोलता है सी बोलता है कि भैया हमें भी ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, हमें आप क्या दे दो, चुपचाप से कैश दे दो, हमें क्या दे दो, कैश दे दो, ठीक है। कहता है pass journal entry record the above transaction, जो भी ऊपर के ट्रांजैक्शन से उसके जर्नल एंट्री करिए। पहले आप क्वेश्चंस को एक बार पढ़िए, क्वेश्चंस को समझिए। पहले कंपनी ने क्या कहा कि भैया 4 लाख debenture हैं, उनको हम वापसी करेंगे प्रीमियम पे, और आपको प्रपोजल दिया गया या तो आप प्रेफरेंस शेयर ले लो या फिर debenture ले लो या फिर कैश ले लो। अब उसमें से 1,71,000 वालों ने बोला मुझे प्रेफरेंस शेयर दे दो, 1,44,000 वालों ने बोला मुझे क्या दे दो, debenture दे दो, और बाकी वाले जो है, बाकी कितना है वो आपको फाइंड करना है। और बाकी वाले क्या कहते हैं कि हमें क्या दे दो आप, कैश दे दो। तो आप बताइए मुझे फटाफट बाकी कितने बचे, देखते हैं कितने बच्चे सही बताते हैं, बाकी बचे कितने, जल्दी बता दीजिए। बाकी का कहते हैं कि मुझे क्या दे दीजिए, कैश दे दीजिए, बताइए।
बाकी बचे कितने? 85, क्योंकि 1 71 और प्लस 1 44 और माइनस में 4 लाख, तो ये आ गया हमारा। बाकी बचे 85, यानी भैया 85,000 वालों को हम कैश दे देंगे। इसके ऊपर हम security premium extra add on करेंगे, इस बात का ध्यान रखना है, ऐसा नहीं है कि सिक्योरिटी प्रीमियम इंक्लूड करके इसके बाद एक्स्ट्रा करेंगे। तो 85 85 लगभग सभी बच्चों का जवाब आ गया कि सर 85 है। ठीक है, यहां तक हर बच्चों को क्वेश्चन क्लियर है। अब हम हर एक क्वेश्चन को करेंगे, इसका conversion अलग करेंगे, इसका conversion अलग करेंगे, और जो पार्ट कैश हो रहा है इसके लिए डीआरआर भी बनाएंगे, डीआरआई भी बनाएंगे, वो सारे प्रोसीजर कैश वाले के लिए करना पड़ेगा जो कि हम पहले सीखा था आउट ऑफ प्रॉफिट वाले केस में। समझ में आया? तो एक तरीके से ये कितने क्वेश्चंस हो गए? 3। अब तीनों के अंदर हमें यह भी ध्यान रखना है कि भैया किसको क्या देना है, तो मैं अलग अलग कर देता हूँ यार, एक ही पेज पे हो जाएगा। वैसे मैं एक पेज पे पहले क्वेश्चंस को लेके चलूँ आपके लिए। आ जाओ भाई, क्वेश्चन कॉपी हुआ कि नहीं हुआ? चलिए, मैंने क्वेश्चन पीछे समझा दिया है, तो अब मैं क्वेश्चन ना समझा के सीधा सीधा मैं इसको करने पे फोकस करूंगा, क्योंकि मैं ये सारे के सारे पॉइंट्स मिटा रहा हूं यहाँ से, और क्वेश्चंस को फिर से बहुत छोटा कर देते हैं, जितनी जरूरत होगी पढ़ने के लायक विजुलाइज हो और हमें ज़्यादा दिक्कत ना हो। चलिए, अब सबसे पहले ए ऑप्शन में क्या है याद कर लो आप। सर ए ऑप्शन में है प्रेफरेंस शेयर, तो आइए मेरे साथ, मैं ऑप्शन नंबर ए का पहले करके दिखा रहा हूँ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, conversion में ना इससे मुश्किल क्वेश्चंस नहीं बनता है और ना ही आएगा आपका। बाकी के देखो कोई conversion वो इससे थोड़े से आसान आसान होंगे, तो मैंने सबसे जो मुश्किल था इसके अंदर conversion वाला पार्ट वो चूज कर लिया ताकि आपको इजीली समझ आ जाए। अब मैं क्या करूंगा सर, यहाँ पे मैं एक एक पार्ट का अच्छे से कैलकुलेशन करूंगा, और मैं आप सभी बच्चों को ये कहना चाहूंगा इस क्वेश्चन को खुद दोबारा सेल्फ करके देखना, क्योंकि जब तक मैं करा रहा हूं आपको बड़ा आसान लगेगा, बाद में फिर आपको यही पार्ट मुश्किल लगेगा।
और यहाँ अमाउंट और अमाउंट, जो भी डेबिट क्रेडिट लिखते हैं लेजर फोलियो का बनाते हैं। तो भैया सबसे पहले ए ऑप्शन वालों ने क्या चूज किया कि हमें 1,71,000 रुपीस के debenture दे दो। तो मैं आपको जो पैसा वापस करूंगा सिर्फ 171 थोड़ी करूंगा, मैंने शुरू में ही आपको प्रॉमिस कर दिया था कि मैं आपको 2% एक्स्ट्रा प्रीमियम दूंगा जब 102% की बात हुई थी। तो जो मैं आपको दूंगा इसके अंदर मैं प्लस 2% एड ऑन करके ही तो मैं आपको पैसे दूंगा। तो मैं अगर इसमें प्लस 2% ऐड कर देता हूं तो 171 प्लस 2%, तो ये आ गया हमारा, सॉरी माइनस 171, तो ये आ गया 3420 रुपए इसके प्रीमियम। और नाउ मैं आपको देने वाला हूं टोटल 171 2% 174420। मैंने बोला मैं आपको इतना दूंगा। अब मुझे आपको पेमेंट कितना करना है सर, 1,74,420, 420 रुपए पेमेंट करने हैं आपको। आप फर्स्ट वाला, हाँ एक क्वेश्चन आया कि सर फर्स्ट वाला ऑप्शन तो प्रेफरेंस शेयर था, मैंने debenture लिख दिया क्या? हाँ तो 102। अब क्वेश्चन समझिए, क्वेश्चंस को ध्यान से सुनिए और ध्यान से इसके पॉइंट्स को देखिए। कहता है कि भैया मैं सारा ये जो 1-4 लाख है ना वो मैं वापसी करूंगा, डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन दे के करूंगा। ये मिट क्यों गया भाई, एक मिनट, ये ब्लर भी दिख रहा है शायद। अच्छा ठीक है, मैं सारा ऑप्शन करके करूंगा, लेकिन साथ के साथ सभी के पैसे मैं 102% पे वापसी करूंगा। ये ध्यान दो, कितने पे वापसी करूंगा, 102% पे वापसी करूंगा। तो कोई बोल रहा है भैया मेरे 5000 है, मेरे को प्रेफरेंस शेयर दे दे, तो मैं उसको 5000 वापस नहीं करूंगा, 5000 पे 2% जोड़ूंगा तब वापस करूंगा, ठीक है। और बदले में आप बदले में ध्यान से देखो तो इतने मुझे वापसी करने हैं, किसको वापसी करने हैं इसको, जो व्यक्ति बोलता है कि मुझे प्लीज आप दे दो, क्या दे दो, 5% क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर दे दो, क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर दे दो। लेकिन मैंने कहा भाई तू ये मत समझियो कि तेरे को प्रेफरेंस शेयर इतने का मिलेगा, तेरे को प्रेफरेंस शेयर मिलेगा 22 रुपए 50 पैसे का। तो नंबर ऑफ प्रेफरेंस शेयर अगर मैं निकालू यहाँ पे, number of preference share capital, तो नाउ कितने होंगे सर, 174420 डिवाइडेड बाय 22.5, क्योंकि आपको नंबर ऑफ किसी भी का निकालना मैंने सिखाया था, याद होगा, अदर देन कैश में भी सिखाया था, और हर जगह के भाई ऐसे नंबर निकालना है आपको। 174420 डिवाइडेड बाय 22.5, इसका मतलब सर मैं आपको 7752 नंबर के आपको दूंगा, क्या मैं प्रेफरेंस शेयर दूंगा। अब conversion की बात स्टार्ट होगी, चलो conversion कर लेते हैं।
conversion कर लेते हैं। तो conversion में सबसे पहले हम क्या करते हैं, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, मतलब debenture होल्डर को बुला देते हैं। तो आ जाओ भाई, कितने परसेंट वाले हो, 6% debenture, इसके ऊपर देंगे सिक्योरिटी प्रीमियम। हालांकि मैं एक ही साथ सबका ड्यू कर सकता हूं चाहूं तो, और to debenture holder, to debenture holder, बताओ मैं एक ही साथ सबको बुला लूं, फिर मैं धीरे धीरे conversion करता रहूंगा। अगर मैं एक ही साथ सबको बुला लेता हूं तो बोलूंगा भैया 4 लाख आ जा और तेरे को 8,000 की प्रीमियम मिलेगी और टोटल तुझे देने हैं 4,08,000। तो सबको एक ही साथ मैंने बुला लिया है और धीरे धीरे करके मैं देता रहूंगा। अब पहले ऑप्शन वाले को, debenture होल्डर को क्या दिया जाए सर, debenture होल्डर 2। अब debenture होल्डर को मैं प्रीमियम पे दे रहा हूं, तो debenture holder 2 preference 5% preference share capital, 5% preference share capital, और बदले में तुमसे मैं लूंगा सिक्योरिटी प्रीमियम। भाई कितने की बात चल रही है, 174,420, जिसमें से प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितना होगा, नंबर जो हमने निकाला है उसको 20 से मल्टीप्लाई करेंगे, 7752 इंटू में 20, मैं लिख भी देता हूं 7752 इंटू में 20, तो ये आ गया 155040। अब प्रीमियम की भी बात कर लेते हैं, 7752 के कितने प्रीमियम सर, प्रीमियम हो गए हमारे 20, है ना, नहीं 2 रुपये 50 पैसे, तो ये आ गया 19,380। तो आप ध्यान रखिएगा इसका टोटल इसके बराबर ही होना चाहिए, तभी आपका सही होगा। ये लो, एक होल्डर को मैंने उसके पैसे देके रफा दफा कर दिया। पहले यहां तक देखिए कोई डाउट। ऑप्शन ए वाले को मैंने कर दिया रफा दफा, जाओ भाई तुम्हारा खत्म। तो जो ऑप्शन ए वाला था मैंने उसका हिसाब किताब निकाल के गणित बना दिया है। किसी बच्चे को इसमें डाउट है तो बता दो, मैं थोड़ा इसको स्मॉल कर देता हूँ। ऑप्शन ए डन हो गया। आप चाहो एग्जाम में तो बीइंग तो लिखोगे ही, ये ए पार्ट का खत्म कहानी। बताइए अब बी पार्ट वाला क्या ले रहा था बताओ मुझे। वो बोल रहा था भैया मुझे एक काम करो, क्या दे दो, debenture. तो ये तो हो गया ए पार्ट का कैलकुलेशन। अब बी पार्ट वाला बोलता है भैया 6% debenture दे दो, तो उसको बी पार्ट वाले को 6% जो debenture देंगे, हमें क्या करना है सर, सबसे पहले बी पार्ट वाले को कितना अमाउंट था, तो बी पार्ट वाले का अमाउंट की बात करें तो 144 में एग्री हुआ वो। अब खाली 144 थोड़ी ना आपको रिटर्न करेंगे, इसके ऊपर हम आपको 2% का प्रीमियम वादा किया था, 102% यानी 2% प्रीमियम था, तो 144 का 2% अगर ध्यान रहे 2880, यानी आपको टोटल पेमेंट के टर्म्स में अगर हम बात करें तो 146880 हम आपको देने का प्रॉमिस कर रहे हैं। लेकिन ध्यान से देखो तो अब हमें निकालना पड़ेगा कितने नंबर होंगे, क्योंकि ये डिस्काउंट पे है। तो 146880, और मैंने वचन दिया है आपको कि मैं आपको कितने का दूंगा, 96 का। तो जैसे ही मैं डिवाइड 96 करूंगा तो नंबर निकल गया 1530 debenture हमें उसको देने पड़ेंगे। पहले यहां तक देखिए, समझ में आए बात आपको?
अब जब हमें 1500 debenture देने पड़ेंगे, फिर से मैंने बोला भैया बी ऑप्शन तैयार हो रहा है, आ जाओ डिबेंचर होल्डर और अपने पैसे लेके जाओ। तो डिबेंचर होल्डर आएंगे और कितने के डिबेंचर होल्डर आएंगे? अब डिबेंचर होल्डर आएंगे 146 1 फिर 6880। बोला भैया मेरे इतने पैसे मैंने ठहरो, तुम्हें मैं डिस्काउंट भी देता हूं। कितने का डिस्काउंट देता हूं? 1530 इंटू में 4 रुपए है ना, 96 और 100 के बीच का डिफरेंस 4 होगा। तो ये लो मैं तुम्हें 6120 का ये दे रहा हूं और 2 तुम्हें मैं दूंगा 6% debenture. वो इसी लालच में तो आ गया कि हमें कम पैसे देके पूरी वैल्यू मिल रही है, तो रिडीम ही कर लो, इससे बढ़िया भाई साहब। तो 1530 इंटू में 100, तो यानी 1,53,000 रुपए का उसको फिर से debenture मिल गया। अब जो आगे से उसको ब्याज मिलना चालू होगा वो पता है किस पे मिलेगा उसको? 1,53,000। अगर वो ये ऑप्शन कोई चूज नहीं करता तो उसको ब्याज मिलता किस पे? 1,44,000। तो उस डिबेंचर होल्डर ने समझदारी दिखाई कि मेरे पास debenture का परसेंटेज भी सेम रहा और जो ब्याज मुझे 1,44,000 पे मिल रहा था अब मुझे मिलेगा 1,53,000। कंपनी ने ऐसा क्यों ऑप्शन चूज किया वो कंपनी की मर्जी है, ठीक है। यहाँ डिबेंचर होल्डर का फायदा हो गया है। अब हमें इस वाले डिस्काउंट को राइट ऑफ भी करना सीखा था हमने। प्रीमियम जितने भी आ रहे हैं ना, ये प्रीमियम इकट्ठा सबसे लास्ट वाली एंट्री में मैं राइट ऑफ कर दूंगा। अब इस डिस्काउंट को राइट ऑफ भी मैं सबसे लास्ट वाली एंट्री में कर दूंगा, ठीक है ना। क्या होता है? Security premium account debit to discount on redemption of sorry issue of debenture के नाम से। यहाँ पे एक तरीके से देखा जाए तो क्या हो रहा है, 6% debenture ही तो इशू हो रहा है। सर 6% रिडीम किया आपने, यहाँ भी 6%, फिर यहाँ 6% कौन से कर दिए? ये समझो ये कौन से वाले debenture हैं, ये न्यू वाले debenture है, जो कि सवाल के अंदर कह रहा है कि नए वाले debenture भी कितने होंगे आपके होल्डर। वो कहा गया 6%, 6% holder except proposal B. Proposal में मैंने क्या दिया था? अच्छा ए है ना, ये देखो बी यहाँ पे प्रपोजल है ना 6% debenture, तो ध्यान रखना। तो यहाँ कुछ बच्चों को कंफ्यूजन हो सकती है कहीं यही debenture तो नीचे क्रेडिट करके नहीं दिखा रहा, नहीं नहीं, ये तो पुराने debenture है और ये 6% वाले नए debenture का जो प्रॉमिस किया था वो है, ठीक है। नीलम का कहना है सर मल्टीप्लाई क्यों किया, आप कौन से पॉइंट्स को मल्टीप्लाई करने की बात कर रहे हो मुझे एक बार बता दीजिए। चलिए सर बी के बाद आ जाते हैं सर, अब सी को आप बताइए, मैं आपके साथ अभी देख लूंगा। सी वाले को क्या करना है सर, सी कितने बचे, 85,000 बचे और इसको बोलते हैं पेमेंट करना है। तो रूल के हिसाब से भैया 85,000 का तो आप 10% बना लो, क्या CRR, sorry DRR, मैंने CRR बोल दिया, DRR। तो हम क्या कर लेते हैं, सरप्लस मान लो खूब सारा है, या सिक्योरिटी प्रीमियम तो मान के चलो 8,000 आया है तो इतना तो नहीं होगा, लेकिन सरप्लस खूब सारा है तो मैं मान लेता हूं मेरे पास सरप्लस पड़ा हुआ है।
Surplus account debit to DRR। Sir कितने? सर हमें फाइनल जो पेमेंट करना है ना, फेस वैल्यू अगर देखो तो 8500, ये थर्ड ऑप्शन है, और 8500 को हमें पेमेंट करना है तो इनटू में आपका, सॉरी 85,000 है, वो 85,000 का पेमेंट करना है और इस पे 10%, 85,000 पे 10%, 85,000 पे 10%, तो 8500, तो 8500, 8500 DRR बना दिया। आपकी इच्छा करे ना तो आप पूरे 85,000 का भी DRR बना सकते हो, क्योंकि वहां पे क्राइटेरिया है मिनिमम 10% होना चाहिए, मैक्सिमम 10% नहीं है। तो इसलिए कोई बच्चा शायद बुक के अंदर आपको दिखा रखा हो 17,000, बुक के अंदर दिखा रखा हो पूरे 85,000, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, आप 85 से नीचे नहीं बना सकते, ठीक है। मैं तो दोनों चीजें बोल रहा हूँ, हर ऑप्शन को करने का अपना अपना तरीका है। अब इसके बाद आ जाओ DRI create कर देते हैं। तो DRI कितने का बनेगा? वो बनेगा 15% टू बैंक। सर 15% किसका? सर फेस वैल्यू का। यहाँ पे भी कुछ बच्चे सोच सकते हैं सर कैसे आया, तो 85,000 देने थे, उसके 10% निकाले मैंने, उसका 10%। सर यहाँ कैसे आया? यहाँ 85,000 का आपको देने हैं कितने परसेंट? 15%, ठीक है। बीइंग तो वही रहेगा जो हम पहले सीख चुके हैं, तो 85 का 15% तो 12,750। सर पहले क्यों नहीं बनाया DRR? क्योंकि conversion के केस में हमें बनाने की जरूरत नहीं है, बाकी के जो ऊपर के दो ऑप्शन थे वो conversion का ही केस था, ठीक है। चलिए अब आगे आ जाते हैं सर, अब डिबेंचर होल्डर को बुला लेते हैं। तो डिबेंचर होल्डर को बुलाएंगे, भैया 6% डिबेंचर होल्डर आ जा और मैं तुझे क्या दे दूंगा, बदले में पैसे दे दूंगा। तो 6% तो आएगा नहीं डिबेंचर होल्डर, सिर्फ डिबेंचर होल्डर आएगा। मैंने कहा ले भाई तू बदले में ले ले, क्या पैसा लेने के लिए तैयार था, तू कैश ले ले। अब उसको कितने पैसे दिए जाएंगे कौन बताएगा बताओ? हमने 85,000 का आपको प्रॉमिस किया था, लेकिन उसके साथ एक प्रॉमिस ये भी याद रखना है कि मैं 2% क्या दूंगा, एक्स्ट्रा दूंगा। तो यहाँ पे बन जाता है 1,700 ऐड करके 86,700। तो मैं आपको जो पेमेंट दूंगा कैश कह लो, यहाँ ऑफर में कैश बोला है, remaining except proposal C, C में क्या था, they are holding redeem in cash, cash बोला है तो कैश जनरली बैंक होना चाहिए, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन में थोड़ी करेक्शन होनी चाहिए। तो 86,700, 86,700, ठीक है। यहाँ तक हर स्टूडेंट को क्लियर है। अभी एक दो एंट्री और करनी होगी हमें DRR वाली, और भी बाकी सारी कुछ एंट्री करनी पड़ेगी, जो कि मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा इसके साथ साथ। इसको 3 एंट्री और करनी है।
सर कौन कौन सी एंट्री करनी है देखते जाओ। यहाँ तक हर बच्चे को क्लियर है तो मैं आगे बढ़ जाऊं। यहाँ तक क्लियर है? फिर से मैं बता दूं आपको, सबसे पहले क्या करा, सारे के सारे डिबेंचर होल्डर को बुला लिए, फिर उसके बाद जो जो ऑप्शन चूज करते गए उस ऑप्शन के हिसाब से पेमेंट करा। लास्ट वाले को कैश मिला तो उसके लिए मैंने डीआरआर भी बना लिया। अब सबसे पहले हम क्या करते हैं सर, ईयर का एंड होगा, सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ कर दो। तो हमारे पास पहले से सिक्योरिटी प्रीमियम कितना है सर, 8,000 रुपये राइट ऑफ, और लिए हमने कितने सर, लिए तो बहुत सारे हैं, 19,380 रुपये तो मेरे खाते में पड़ा हुआ है सिक्योरिटी प्रीमियम, है ना, क्योंकि मैंने जब प्रेफरेंस शेयर इशू किया था तो आपको महंगा बेचा था। तो मैं यहाँ पे एंट्री कर देता हूँ security premium to security premium. Sir कितने रुपए राइट ऑफ करने हैं, टोटल 8,000 का राइट ऑफ करना है। सर अभी भी हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम का हिसाब लगाओ तो 19,380 में से तो 8,000 गया, अभी भी 11,380 तो हमारे जेब में है, और जबकि हमें सिर्फ और सिर्फ 8,500 रुपये, सॉरी डिस्काउंट 6,100, तो मैं इसको भी ऐसे कर सकता हूँ सिक्योरिटी प्रीमियम टू डिस्काउंट। याद आया इसको राइट ऑफ करने की एंट्री? ये देखो जब हम स्टार्टिंग में पढ़ते हैं ना तो इशू ऑफ डिबेंचर जिस बच्चे को आता है वही Redemption सीख सकता है, जो बच्चा डायरेक्ट इसके अंदर आया है not possible कि बहुत सारी चीजें जो होती है वो वहीं से कनेक्ट होती है, आप ध्यान से देखोगे तो। एक और एंट्री करना है, मैं यहां करता हूं, ठीक है। कौन सी एंट्री करनी है सर, एक और एंट्री, जनरल रिजर्व को सॉरी डीआरआर को जीआर में भेजना, तो एंट्री हो जाएगा डीआरआर टू जीआर। सर कितने रुपए, 80। एक एंट्री मिसिंग हो गया मेरे से बीच में, कौन बताएगा बताओ? एक एंट्री बीच में आना था, मिसिंग हो गया मेरे से, अब बता दो कौन बताएगा, मुझे तो याद आ गया, कौन बताएगा एक एंट्री मिसिंग है, जल्दी बताओ। एक एंट्री मिसिंग है, बता दो फटाफट से। Yes, bank to DRI, DRI को हमने बेचा ही नहीं। रूल था क्या, पहले डीआरआर को आप खरीदो फिर डीआरआई को बेचो, तो डीआरआई को नहीं बेचा जो कि इसके बाद एंट्री होना था, तो मैं यहां कर देता हूं एंट्री, क्या होगा सर, बैंक टू डीआरआई। अब देख लीजिए क्वेश्चन, पूरे क्वेश्चन को मैंने थोड़ा सा टाइम दिया है और देने के पीछे वजह भी है क्योंकि क्वेश्चन में थोड़ी कंफ्यूजन हो जाती है इस वाले में और काफी पॉइंट्स है तो कॉम्प्लिकेटेड ना हो जाए, इस वजह से मैंने आपको इसमें समय दिया है। तो आप देखते जाना और अपने हिसाब से बताते जाओ।
चलिए ये रहा आपके पास क्वेश्चन। किसी स्टूडेंट को पूरे क्वेश्चंस में कोई डाउट है तो मुझे बता दो कि सर इस क्वेश्चन में ये पॉइंट समझ नहीं आया, तो मैं फिर दोबारा बताऊंगा उसको। पूरा क्वेश्चन समझा दिया। आपकी किताब में फिलहाल 17 क्वेश्चन है और ये लगभग मैंने देखा है पेपर में आया हुआ है तो हर एक बुक में होगा, चाहे आपका बीके गोयल हो, चाहे आपका जो ये आपका जीआर मोंगा हो, चाहे आपका 10 ईयर हो, हर में ये मिल जाएगा आपको ये क्वेश्चन। किसी स्टूडेंट को इसमें डाउट है तो बताइए, फिर आगे बढ़ जाया जाए। है बताइए इसमें डाउट कोई? क्लियर सभी स्टूडेंट को? हाँ या ना बताइए फटाफट। इसका अच्छा डीआरआई का, डीआरआई था हमारा 12,750। अब मुझे एक बार बताओ बुक में, क्योंकि मैं तो सिंपल कराता हूँ कॉन्सेप्ट वाइज, बहुत सारी चीजें मैं जो कॉन्सेप्ट होना चाहिए वो लिखता हूँ मैं। बुक में सारी एंट्री मैच है या कोई एंट्री आपको लग रहा है सर ये तो अलग हो गई थोड़ी सी, मैच भी कर लो ताकि आपको भी आइडिया लग जाए। जिनके पास बुक नहीं है मैं उनको बता दूं, पता लग जाए, क्योंकि मैं तो सारा कॉन्सेप्ट वाइज लेके चलता हूँ क्वेश्चंस को, जो चीजें होना चाहिए उसके अलावा क्या क्या ऑप्शंस हो सकते हैं मैं वो भी बता देता हूँ आपको, ताकि कंफ्यूजन ना हो। हाँ एंट्री आगे पीछे हो सकती है क्योंकि डेट नहीं है, हो सकता है डीआरआर बुक में पहले बना लिया था, वो कोई वो नहीं है। इसमें अमाउंट का बता दो किसी के अंदर ऊपर नीचे, एंट्री भी काउंट कर लो, एक दो कोई एंट्री हो सकता है मर्ज करा हो मैंने, बुक वालों ने मर्ज किया हो, मैंने ना किया हो, वो चेक कर लेना। सर मुझे तो थोड़ा थोड़ा समझ आ रहा है इसलिए पहले चैप्टर से कनेक्ट है। अच्छा हाँ बिल्कुल सही बोला, ये पिछले चैप्टर से कनेक्टेड है तो अभी आपको थोड़ा थोड़ा आएगा।